हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके न्यू वीडियो के अंदर। 5G Duniya Study news channel में आपका स्वागत है। देखो RPSC के द्वारा जो असिस्टेंट इंजीनियरिंग है रिक्रूटमेंट 2023 जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन RPSC के द्वारा जो राजस्थान लोक सेवा आयोग है उनके द्वारा न्यू भर्ती का नोटिफिकेशन है जारी किया गया। देखो जिसमें भूजल विभाग है उनके भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा। फॉर्म है वो 23 अगस्त से शुरू है, ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे तो 23 अगस्त से आप ऑनलाइन आवेदन वो कर सकते हैं। फॉर्म 23 अगस्त से शुरू होंगे RPSC के द्वारा जो भूजल विभाग है उनके अंदर। अब देखो ऑनलाइन आवेदन है वो 23 अगस्त से शुरू हो जाएंगे। एप्लीकेशन फीस है वो कितनी रखी गई, जो भी स्टूडेंट इसमें फॉर्म अप्लाई करना चाहता है। एज लिमिट है वो क्या मांगी गई है, क्वालिफिकेशन है वो क्या रखी गई है फॉर्म भरने के लिए। अब आपका इसमें सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे होगा और एग्जाम पैटर्न इस भर्ती का क्या रखा गया, पूरी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को आखिर तक देखना। जो RPSC के द्वारा जो असिस्टेंट इंजीनियरिंग के ऊपर जो भर्ती जारी की गई है उसकी पूरी जानकारी आपको बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर बताऊंगा। वीडियो को Like कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। अब चलते हैं हमारी बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर, आपको पूरी जानकारी बताता हूँ। तो दोस्तों आ चुके हैं बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर RPSC के द्वारा जो असिस्टेंट इंजीनियरिंग है उनके पदों के ऊपर न्यू नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग के पदों के ऊपर। अब देखो न्यू रिक्रूटमेंट है वो जारी किया गया, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें मिलने वाली है। देखो बात करते हैं RPSC यानी राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन है उनके द्वारा इस भर्ती का नोटिफिकेशन है जारी किया गया है। इसमें जो पोस्ट रखी गई है जो असिस्टेंट है, असिस्टेंट मैकेनिकल जो इंजीनियरिंग है उनके पदों के ऊपर इसमें नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। अब आगे चलते हैं, देखो इसमें बात कर लेते हैं टोटल पोस्ट है वो कितनी रखी गई है। अब RPSC के द्वारा राजस्थान जो पब्लिक सर्विस कमीशन उनके द्वारा जो असिस्टेंट इंजीनियरिंग जो मैकेनिकल है के पदों के ऊपर नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया, जिसमें जो टोटल पोस्ट है वो 12 पोस्ट इसमें रखी गई है। जॉब लोकेशन है राजस्थान। अब राजस्थान का स्टूडेंट है इस RPSC जो भर्ती जारी की गई उसके अंदर अप्लाई कर सकता है। 12 पोस्ट इसमें रखी गई है। आगे इसमें देखो बात कर लेते हैं इनके फॉर्म है वो कब से स्टार्ट है। स्टार्टिंग फॉर्म है वो 23 अगस्त 2023 से शुरू होंगे। तो फॉर्म जो स्टूडेंट भरना चाहता है वो 23 अगस्त से फॉर्म अप्लाई कर सकता है। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 22 सितंबर 2023 तक रखी गई है। तो 23 अगस्त से फॉर्म शुरू होंगे और 22 अगस्त तक वो 22 सितंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे। और अब देखो इसमें जो असिस्टेंट इंजीनियरिंग मैकेनिकल के ऊपर जो भर्ती जारी की गई इसमें शैक्षणिक योग्यता वगैरह आईयूसी में आपको नीचे मिलेगी, तो वीडियो को कंप्लीट ही देखें। अब देखो एज लिमिट की बात कर लेते हैं। देखो इसमें एज लिमिट है वो क्या रखी गई है।
अब RPSC के द्वारा जो असिस्टेंट इंजीनियरिंग जो मैकेनिकल है उनके पदों के ऊपर जो आयु सीमा है वो इस प्रकार से रखी गई है। देखो आपने जनरल और ओबीसी वर्ग के जो पुरुष अभ्यर्थी उनके लिए 20 वर्ष से लेकर 40 वर्ष तक इसमें आयु सीमा वो रखी गई है, 20 से 40 वर्ष। इस भर्ती में आपकी आयु की गणना होगी वो 1 जनवरी 2024 को आधार मानकर की जाएगी। जो जनरल महिला कैटेगरी है अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु सीमा है वो 5 वर्ष में छूट दी गई है आपकी आयु सीमा में। जैसे इसमें 20 वर्ष से लेकर 40 वर्ष वर्ष तक रखी गई है, जिसमें जो जनरल महिला अभ्यर्थी उनको अधिकतम 5 वर्ष की छूट दी गई, यानी आपको 45 इसमें यह रखी गई है। उसके अलावा राजस्थान राज्य की मूल निवासी आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग की ओबीसी, एससी, एसटी एवं सहरिया वर्ग की जो पुरुष अभ्यर्थी उनके लिए अधिकतम आयु सीमा में आपको 5 वर्ष की छूट दी गई है। अब यहाँ पे राजस्थान राज्य की जो मूल निवासी है आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग के अन्य पिछड़ा वर्ग हो गए, अति पिछड़ा वर्ग हो गया, जो भी स्टूडेंट है, अनुसूचित जाति होगी, अनुसूचित जनजाति होगी, जो शहरिया वर्ग की जो भी महिलाएं अभ्यर्थी है उनके लिए आयु सीमा 10 वर्ष की यहाँ पे छूट दी गई है। विधवाओं और विवाह विभिन्न महिलाएं हैं उनके मामले में कोई आयु सीमा नहीं रखी गई है। तो इस प्रकार से एज लिमिट रखी गई है RPSC के द्वारा जो असिस्टेंट मैकेनिकल इंजीनियरिंग के ऊपर जो भर्ती जारी की गई है, रिक्रूटमेंट जारी किया गया है। अब आगे देखो इसमें एप्लीकेशन फ़ीस है वो क्या रखी गई है फॉर्म भरने के लिए। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो सामान्य वर्ग और अनारक्षित वर्गों का जो कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पे छः सौ रुपये चा, चार्ज लगेगा, फॉर्म एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। राजस्थान के अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग आर्थिक रूप से जो भी कमजोर विद्यार्थी अनुसूचित जाति होगी, अनुसूचित जनजाति वर्ग के, उनके लिए इसमें चार सौ रुपये आवेदन है वो चार्ज रखा गया है। समस्त जो भी दिव्यांगजन अभ्यर्थी उनके लिए यहाँ पे चार सौ रुपये रखा गया है। सभी वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जिनके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम है, कम से कम उन उनके लिए अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के समान ही आवेदन शुल्क है वो चार सौ रुपये यहाँ पे रखा गया है। इस प्रकार से ये एप्लीकेशन फीस रखी गई है फॉर्म भरने के लिए असिस्टेंट इंजीनियरिंग मैकेनिकल के पदों के ऊपर। अब आगे चलते हैं, देखो बात कर लेते हैं इसमें शैक्षणिक योग्यता क्वालिफिकेशन है वो क्या रखी गई है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। अब देखो इसमें बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। देखो इसमें आपने बी ऑफ यूनिवर्सिटी से आपने law in India your qualification आपने डिग्री यानी बाय गवर्नमेंट और डिग्री और डिप्लोमा आपने कर रखा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग फॉर यूनिवर्सिटी से। देखो आपने अगर आपने भारत में कानून द्वारा स्थापित किसी भी विश्वविद्यालय में आपने योग्यता सरकार के द्वारा सक्षम डिग्री प्राप्त कर रखी है या डिप्लोमा कर रखा है और वो आवेदन कर सकता है। अब देखो गवर्नमेंट ऑफ आप degree of a university law in India, अगर आप किसी भी विदेश तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस से पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं एग्जाम पैटर्न की। RPSC assistant engineering mechanical recruitment के लिए आपका पेपर दो घंटे और तीस मिनट का आपको समय दिया जाएगा।
आप इसमें अप्लाई करते हैं, आपका एग्जाम लगेगा। इस पेपर में कुल आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे, जिसमें आपके डेढ़ सौ अंकों की होगी। एक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का होगा। यहाँ पे आप सब्जेक्ट और यहाँ पे क्वेश्चन, यहाँ पे मार्क्स देख सकते हैं। टोटल यहाँ पे डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे डेढ़ सौ मार्क्स के, जिसमें आपके राजस्थान की जो जनरल जीके वगैरह हो गई, आपके चालीस क्वेश्चन आएंगे चालीस मार्क्स के, और आपकी जो सब्जेक्ट है एक सौ दस क्वेश्चन आएंगे एक सौ दस मार्क्स के। इस प्रकार से एग्जाम पैटर्न ये रखा गया। अब आगे चलते हैं, देखो इसमें सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा उसकी बात कर लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस होगा RPSC assistant engineering mechanical recruitment के लिए। सबसे पहले तो आपको इसमें एग्जाम पैटर्न, आपका एग्जाम लगेगा, मैंने आपको इन्फॉर्मेशन बताई है। फिर आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफिकेशन, फिर आपका मेडिकल टेस्ट। तो इस प्रकार से सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया। अगर आपको RPSC के द्वारा भर्ती जारी की गई असिस्टेंट इंजीनियरिंग मैकेनिकल की, अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, जानकारी आपको अच्छी लगी और जानकारी आपको समझ में आए तो वीडियो को Like करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर अभी तक नहीं किया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, वहाँ पे मैंने अप्लाई कैसे करना उसकी लिंक वहाँ पे प्रोवाइड करवा दी है।